हैलो वरीवन वल्कम बैक टू अवर चनल जीपीएसिंग नेटवर्ग फ्रेंज आज आपले वाद करोणा चे फ्लूड मीकेनिक्स ना सेकंड लेक्छी ने अंदर फ्लूड प्रोपर्टीस ना मोस्ट एवा इंपोर्टन कोईशन प्रेक्टिस सेट 2 नी प्रेक्टिस एट 1 नीदर मा आपले फ्लूड प्रोपर्टीस विसेज महिती लेदी तो हवे नू आपलो जे पार्ट 2 छें तेमा अपन आपला फ्लूट प्रोपपटीस विशेज महेती लेवाने चेके गणावदा कोईशन्स चेक्जम मा फ्लूट प्रोपटीस माथीज पूचाएचे तो फ्रेंज वीडियो सरू कत्ता पहला आप सर्व विद्याथी मित्रोंने जलावा मागूचू के मरू नाम चे जाई गोहिल अने जुदमा शोशल मिडियानी अंदर कनेक्ट थमा माँगता होई तो आ आईडिस परोपटीस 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 जोइन करी सकोचू अब दास चोशल मिडियाने निक तमने डिक्स्रिप्शन बोक्स ने दे सर्वताधी मली जसे तो सरुवात करिए आज ने अपला सरस्मजाना विडियो नी सब परतम अबला क्वेशन ने अबले बात करिए तो क्वेशन एक आवा प्रक्कान होच है तो दिफरेंस परेंस जोटस तो फ्रेंस आप्रक्काना तमारे त्रण एकवेशन तमारे खास यह दे राखऊनां जोव पुछवामा आवे liquid drop माटे तो तेना माटे इनुँ equations हुदा से तो के pressure इक्वेशन दा से P is equal to 4 sigma upon D जे sigma सुचे तो के surface tension छे खास मित्र याद रगजू, surface tension शेमा मापवामा आवे चे तो के Newton per meter न रूप माँ SI unit पुछवामा आवे तो Newton per meter, तो friends आवाद थे liquid drop नी, हवे friends तमने exam पुछवामा आवे soap bubble माटे, सेना माटे पुछवामा आवे तो के soap bubble माटे, तो एवा equation अंदर मा आपनो pressure equation गेता हुदा से, तो pressure नुँ equation था से 8 sigma upon D, बराबर 8 sigma upon D, सेना माटे नुँ equation से तो के soap bubble माटे, औ आवे तो तमने त्रिजू equation पुछवामा आवे liquid Z माटे, liquid Z माटे, तमने equation पुछवामा आवे pressure नुँ equation था से 2 sigma upon D, चे वे तो मैं वाद करी, sigma से तो के surface tension छें, और D छें, जे liquid drop अथ्वा तो जे liquid Z छें, जेना डायामेटर, तो friends आथ तमने equation खासे तरा राखवाना चे, प आउसर होँदा से तो के 4 sigma upon R, अतो 4 sigma upon D, कोई पन वसुत में describe करी से कोचो, तो आउ question नो right answer बन से friends D, तरा बाला question ने आपने वाद करें, तो question के अवाब रकान होचे, the value of mass density in a kg second square, divided by meter raised to 4, for a water at 0 Celsius degree, it is equal to what? तो साउती मेला तापने एक खबर होँजे के mass density कोने के वाए, mass density it is a ratio between the water, it is a ratio between the mass of fluid through the volume of fluid, it is called as the mass density, अत्वादो density, SI unit तमने पुछुआ मामा आवे mass density नो तो kg per meter q, kg per meter q, mass density नो SI unit छे, एपन आपने खास खबर होँजे हैं, विजे एक बस्तु के water नी, mass density के तनी value के थसें तो water martini mass density नी value थसे 1000 kg per meter q, पर तो खास तमें question ने खास ध्यानती समझ सो, तो आपने प्रस्न पूछे लोचे के kg into second square, divide by meter rest to 4 नी value गेट ली थसें, तो friends हूँ तमने जे mass density छे, आव mass density ने हूँ gravitational acceleration होडे divide करूँ, तो मने value सुमर सें, तो खास ध्यानती समझो के mass density छे ते नो SI unit था से kg per meter cube, तेने हूँ divide करूँचू gravitational acceleration होडे, तो gravitational acceleration चे तेनों SI unit सुधा से, तो meter प्रती second square, बराबर, हावे friends तमें ध्यानती जो तो खबर पड़ी जसें, के kg into second square, divide by meter rest to 4, तो आ नी तो value आपने पुछे ली थे, तो friends आपने करवानों सुधा या equation नी अंदर मा, तो आ divide by हूँ 9.81 करूँ, क्योंके जे gravitational acceleration नी value बेड़ी था से, तो 9.81, तो 1000 divided by 9.81 करे, तो आपने final value अंदा जे मर से 101.9, तो 101.9 के value आपने आपने ली चे option मा, तो के yes, option number D, तो friends, right answer बन से D, तो आए तना में question चे exam मा, solve करी सको चो, तमारू presence of mind करी ते वर्क करे चे exam दरूम्या ए सवती वदार importance चे, एकदम example simple चे परन्तू, आपने process of my exam मा काम ना करे, तो आपने रीट करे लो चे ए विर्थ जाए, तो question ने खास द्यानती समझवानों चे, त्यार बात तेनो answer आपनों अपने प्रत न करवानों चे Now, next question is, if 850 kg liquid occupied volume of 1 cubic meter, then 0.85 represent is the work, तो question ने खास द्यानती समझी है, तो सू की देलों चेके 850 kg liquid चे, एक एटलू volume धारन करे चे, तो के 1 meter cube जेटलूं, तो के आज 850 kg आपने आपे लो चे, ए अल्टिमेटली सू आपे लो चे, तो के liquid नी density आपे ले चे, तो liquid नी density यहां कितली थासे, तो 850 kg पर meter cube, 850 kg पर meter cube आपने liquid नी density आपे ले चे, औने आपने एक value आपे ले चे 0.85, तो 0.85 चे फ्रेंस, आमादी काई value थासे, तो फ्रेंस, तमने question थोड़ों ट्रिकी बनाए वो चे, परन्तो तमारा खास द्यानती समझ वानों चे, अन्य तो specific gravity सुझे, friends, it is a ratio between the water, it is a ratio between the mass density of liquid to the mass density of water, तो के liquid नी density to the water नी density, NSU के आमाँ आपे चे ले चे, तो आपने आपे ले चे, तो 850 kg पर meter cube, right? तो हमें specific gravity माज equation माँ थोड़ों simplification आपूं, तो आपने पास है चे, 850 divided by आपने खबर अचे, के mass density of water के लिए थासे, तो के 1000, तो 1000 हूं करूं, तो 850 divided by 1000 करियें, तो आपने value के लिए माँ से हैं, तो के 0.85, तो ultimately जे 0.85 चे, एक कोनी value जे हैं, तो के specific gravity नी, तो right answer बंचे, friends आ question नो D, तो आरी दे तमें के questions एक समा solve करी सको, जे बढरेक तरेक जे, questions जे तो राक में tricky बनावेलाचे, tricky बनावेलाचे, एटलाइज बड़े के तमें question ने ध्यानती समझो, त्यार बात तेनो आंसर आपनो तमें प्रहतन सारी दे करी सको, त्या बाबडा question नी आपना वा droplet by the surface tension of 0.000075 Newton per mm, तो friends question ने खास ज्यानती समझो कि आपने सु आपे लोचे, तो के droplet माटे पुछे लोचे, तो हम नाज आपने आगर वात करी गया, के droplet माटे तमने पुछे लोचे, के liquid droplet माटे प्रेसर इंटेंसी नो फोर्मिला से तलो था से, तो प्रेसर इंटेंसी फोर्मिला था से, फोर सीगमा अपोन डी जेट लो, तो आपने सर्फेस टेंसन पन आपे लोचे, अने डामिटर पन आपे लोचे, तो आपने इजीली प्रेसर इंटेंसी ने फाइन करी सक्यें, परन तु खास फ्रेंस त्यानमा राखवानी वस्तु ए छे, तो अहीं आपन आपने जे आंसर आउसे, ए एमेम्स मा आउसे, और तो आपने आपने करोओ उपर से सेंटीमीटर स्क्वेर माँ, एडलाए कि न्यूटन पर सेंटीमीटर स्क्वेर माँ, तो सौथी पर आपने वेल्यू अपने फाइन करिए, और आपने वेल्यू ने पूट करिए, तो फो बराबर क्यम्के 4 sigma अपन D छे बराबर तो 4 into sigma sigma अपने केटली आपने लिए चे तो के 7.5 into 10 raise to 5 हुँँ कई सको क्यम्के आपने 0.000075 छे तो तेने हुँ 7.5 into 10 raise to minus 5 लखी सको बराबर अने आपने डायामेटर आपने लोचे 0.075 तो तेने हुँ 7.5 into 10 raise to minus 2 लखी सको तो 7.5 अने 7.5 cancel था यासे माइनस 2 छे उपर जासे प्लस 2 था यासे तो आपने जे प्रेशर इंटेंसिटी छे जे फाइनल वेल्यू माँट से 4 into 10 raise to minus 3 हवे फ्रेंज आज यूडिट सेमा रहे से तो के न्यूटन पर अमेम स्कोर माँ क्योंके डायामेटर चे एपन अमेम माँ छे अनने जे सर्फिस टेंसन चे एपन अमेम माँ छे तो अल्टिमेटली जे प्रेशर इंटेंसिटी आपन सेमा सेमा तो के न्यूटन पर सेंटीमेटर स्कोर हवे जो फ्रेंज आटली विल्यू तमने खब अपड़ी कही होई कि 4 into 10 raise to minus 3 है तो जे पन आंसर आउसे एसे माँ आसे तो के 4 नी अंदर जासें यहलेके 0.04 0.4 अत्वा तो 4 नी सम्थिंग अराउंड जासें ब्रावा तो क्लेरली आपला equation नो आंसे directly आपी सके वदर नी calculation आपला करवा जवाई नई एक्जम मा और डायरेक्ली आपला आसे 0.4 ब्रावर किमके फोर नी आज़ू बजुमा कोई पन ओप्शन जा आपन आपेलो नहीं पान्तु अहीं आपले खास समझी एसे equation ने तो आपला कनवर्ट सब्सक्रावए कैसे दिया करी नाखें के वन सेंटीमीटर स्कवेर बराबर कितला एंगम स्कवेर था से तो फ्रेंद टेंडेरेस टू बराबर हावे इमारे एंगम स्कалы मारी से मा जवानू भूज़ेंतों लमारी शंटे से मा जवानू इतलला आपणे यह परर्णी दीर व न्यूटन पर सेंटिमेटर स्क्वेर नी वेल्यू केटली मर्से प्रेशन इंटिंसिटी 0.4 तो फ्रेंज तमारे जे जारे पुन एक्जामा कोईशन आवे हैं तो त्यारे यूनिट करुमा जेशन करवा जवाई नहीं डायरेक्ली तम्हें जोई सकाई छे के 0.075 छे अने जे सर्फिस टेंशन छे ये आपने 75 ना रूप मा जा पहलो छे आंसर आपने 4 नी अराउंड मर्से तो डायरेक्ली आपने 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 वाद करें तो कई क्वेशन आवा परकान हो छे के which of the following is not true about density of the gases gases नी डेंसीटी ना संदर्ब मा कई विदायन चे फ्रेंस खोटू छे तके साचू नधी ये आपने फाइंड करवान हो छे तो सवती पिल आपने शूबर वाद से तो के दरेक दरेक स्टेट्मेंट छे तेन आपने चेक कर वाद से तो स्टेट्मेंट नमर् density of gases नी बात करता होए तो एक equation आपने ideal gas माटे विचारी सकी है ideal gas माटे इक्वेशन सुधास है it is equal to what? P it is equal to rho rt तो friends P सूचे तो के pressure छे rho छे density छे R सूचे तो के R छे gas constant औन T छे temperature तो आपने जो ही सकाया छे के P it is directly proportional to the density of the gas right तो ultimately जे option number one छे ए साचो छे त्यार बार सूचे के it is inversely proportional to the temperature तो friends तमें जो ही सकाया छे के equation आपने आपने तो P is equal to rho rt छे rho छे density of gas छे ती छे temperature of gas छे तो आपने जो ही सकाया छे के T ने आपने जो करता बना विए तो आपने एक्वेशन सुबन से तो के P upon rho r तो आपने जो ही सकाया छे के T which is inversely proportional to rho एटले के density of gas तो आए एक्टम विदन साचो छे के inversely proportional to temperature तो के density which is inversely proportional to temperature अत्वा तो temperature छे ए density ना व्यस्त प्रमान मां छे option नमबर B छे एपन साचो छे लगे पेला बे option छे एक्टम करेक्ट छे तो आपने खबर छे के density is equal to 10 तो के mass upon volume हम से तो हमेशा density छे ए वोल्यूम ना व्यस्त प्रमान मां छे लगे इनवर्सली प्रोपोर्शनल टो वोल्यूम तो option नमबर 123 तरेक दरेक दरेक साचा छे तो आपने लास्ट ओप्शन चे does not depends on temperature ने प्रेशर तो हमना आपने वात करी P is equal to rho RT नी अंदर तो के जे प्रेशर छे औने temperature छे density बनने ऊपर डीपेंड करे छे तो अल्टिमेटली आ question नो right answer शूबन चे तो के D बराबर A कज वीदाने हुचे के जे खोट हुचे अनने A ज अपने फाइन करोनों चे तो तमारे खास द्यान मा राखवानी वस्तू A छे के density of gas नी जारे पन आपने वात करे तो pressure ना संप्रमान माह से temperature ना व्यस्प्रमान माह से वोल्यूम ना पन व्यस्प्रमान माह से पन तुम माह से इना संप्रमान माह से तो दरे कदर एक वस्तू फ्रेंज आरे तो तम्हें के क्याद राखी सको चो तरबाबर A question ने अपने वात करे तो question के आवाबर कानों चे question खास केल्कुलेटिव चे तो ध्यानती समझ जो के सू के वा मागे से question सूचे a sphere of diameter 30 cm diameter आपे लोचे sphere 30 cm it is moving with a uniform velocity of 4 meter per second 4 meter per second आपने velocity आपे लिछे the dynamic viscosity and specific gravity of liquid it is given as the 0.8 poise and 0.9 respectively What is the Reynolds number? तो फ्रेंस पहला तो आपने एक खबर विजो के Reynolds number नू equation सूधा से तो Reynolds number नू equation सूधा से खास तम्हें note down करे ले जो rho VD upon mu rho सूचे तो के density of the fluid, V it is uniform velocity, D it is the diameter, mu it is the dynamic viscosity हावे फ्रेंस आपने value के कई कई आपे लिछे तो के diameter आपे लिछे 3 cm बराबर एनने आपने मीटर मां convert करी तो 0.3 meter थी जासे पचे आपने uniform velocity आपे लिछे 4 meter परती 2nd नी बराबर पचे आपने dynamic viscosity नी value पन आपे लिछे 0.8 पोईज आपे लिछे तो के 0.08 Newton second per meter square equation खास एक्जाम हाँ पूछाए के 1 Newton second per meter square is equal to 10 पोईज था एटला माते हैं तो आपने एक separate question से एक्जाम खास पूछी सके छे औने आपने जे specific gravity नी value आपे लिछे 0.9 आपने कई करो ना थी जो आपने Reynolds number equation आपने अवर्त होए तो इजी लिए question नो answer आपने आपी सके तो Reynolds number equation में कितुए मुझे आपके rho VD upon mu हाओ फ्रेंस तम्हें equation ने खास द्यांत्री समझो तो यह तम्हें जो इसका से के जो VD divided by mu upon rho करू तो आतो सूचे फ्रेंस तो के kinematic viscosity जैने आपने new तरे क्योड़ किये छे kinematic viscosity which is the ratio between the dynamic viscosity to the density of fluid तो फ्रेंस आपने जो इसका से के VD upon new एटले आपने सुम इसके छे तो के Reynolds number तो सौथी पेल आपने फायंद करिए है kinematic viscosity ने काइनमेंडिक viscosity लगए dynamic viscosity divided by density हवे फ्रेंस density of any liquid it is equal to सूधास है तो के specific gravity into density of water इतले हूँ mu divided by g into gamma w लखी सको तो आपने mu नी value आपने केतली आपने लिए चेके तो के 0.08 किमके तेने हूँ न्यूटन सेकंड पर मीटर स्कूर मां convert करिए ना कूँ जीनी value आपने अपने लिए चे 0.9 अने gamma w लेके density of water आपने खबर जोई जोई है 1000 अज एक्वेशन चे तेने आपने सिंप्लीफाइ करिए तो आपने final value के टली मां चे तो के near about 8.88 इन्टू 10 देस्टू 5 10 देस्टू माइनस 5 न्यूटन सेकंड पर मीटर स्कूर आपने सेनी मैनी फ्रेंज तो खास मित्रों ध्यानमा राग जो एनी आपने value माले चे न्यू नी बराबर हवे रेनोर्स नमबर नू एक्वेशन आपने फ्रेती बुलाई जाओ नो जो ये वी डी अपोन न्यू तो वी आपने आपने लीचे 4 मीटर पर 30 सेकंड डा मीटर आपने खबर चे येने आपने मीटर आपने करना की तो 0.3 डिवाइड बाए आपने खबर चे 8.88 इंटू 10 रेस्टू माइनस 5 हवे फ्रेंज आज एक्वेशन जी तेना आपने सिंप्लिफाई करिये तो रेनोर्स नमबर ने वेलियों अंदा जे आपने आपने अमर से ते रजाने 500 तो फ्रेंज आओ कोई ओप्षन हाजर छे तो के यस ओप्षन नमबर सी तो आपने राइट आंसर बन से सी तो फ्रेंज आज एक्वेशन चे तेमारी समझवा जे भी बाबत सूझे तो एक तो चे रेनोर्स नमबर नूँ एक्वेशन ये तमने खास भूलाइन बराबर रो वी डी अपोन मू धा से परन्तु मू अपन रो आपने डेकर ये अपने मर्से काईनेमिटिक विसकोसिती इतल्य आपने डायरेक्वेशन आपने मर्से हैं वी डी अपोन नू तो आउ एक्वेशन पन तमें खास याद राकि सकोच हों रेनोर्स नमबर पूचे इन टम्स ओ दाइनामिक विस्कोसिटी अथ्वातो काईनामिक विस्कोसिटी तो मैं आर इते क्वेशन ने सोल करी सको चो आप रखानों क्वेशन से ओल्रेडी जीपी एसी क्लास टू मा पूछायलो चे फ्रेंज तो हवे आज अब रह्काना क्वेशन से ओल अट ने क्लास टू मा पूछा़े ऑद पूछा से वाँतो जी बेजिक कंसेप्स ise त्यों परवला कुईशन नहीं अपने वाद करें तो कुईशन से विच्व दो फोलोविंग प्रेसर यूनिट रिप्रेजन दल लिस्ट प्रेसर तो अहीं आपने लाज ओप्सण छे एक कोना यूनिट छे तो के प्रेसर ना चे एतरत आपने खबर पडिद जवी जोजीं तो अहीं आपले जे प्रेशर ना यूनिट छे तेमा थी लिस्ट प्रेशर यले के सव थी ओछो यूनिट क्यों दर्श आवे छे तो फ्रेंज आप रखाना जहरे पर क्वेश्चन एक्जाम मां पूछाए तो त्यारे आपनों पेलू काम करोने चे के दरेक दरेक यूनिट ने एक यू करी सेकाएं तो दरेक दरेक यूनिट पर साथ याद राखोनों प्रत्न गर जो क्यों कि वन मिली ग्राम इस इक्वाल टू केतला बार था से पहला तो एक रखान करों तो टेन देस टू माइनस थी बार था से हवे आपने खबर देने खबर चे के वन बार इस इक्वाल टू न्यूटन पर मिटर स्क्वायर था से म तो अल्टिमेटली वन म्डों अफरल चेर। तो न्यूटन पर मीटर स्क्वेर थासे तो आपने एक वेल्यू कनावर्ट थाई गई वन मिलिक बार इस इक्वल टो 10 भेलें तो 2 न्यूटन पर मीटर स्क्वेर हवे अपने वाद करें mm of mercury तो 1 mm of mercury नी वेल्यू किटली थासे तो त्यनने आपना outbreak करें Newton per meter square मां तो आपने खबर च्छे के जे Mercury छे तीनी density केटली झासे तो के 3600 आश पास into आपने multiply करी 9.81 into 10 raise to minus 3 करी हैं तो आपने जे 1 mm of जो Mercury छे तीनी value आपने कणवत ही झासे Newton per meter square मां तो तीनी आपने value अंदा जे कितली मर्से है एक सोने तेतरीस पॉइंट बेतारीस न्यूटन पर मीटर स्क्वेर हवे कंपेर करो मिली बार साते हैं तो मिली बार नी जे वेल्यू छे ए जे वन एम्म उफ मर्क्यूरी छे तेना कता ओची छे आगल आपने चेक करियें के केजी एफ पर सेंटी मीटर स्क् 9.81 इन्टू 10-24 तो जोही सकाई जे फ्रेंज के mm उफ मर्क्यूरी छे तीना कता पन वदार वेल्यू से कोनी मड़े छे तो के kgf पर सेंटी मीटर स्क्वेर नी तो आपने चेक केरू मिली बार mm उफ मर्क्यूरी अने kgf पर सेंटी मीटर स्क्वेर तो तो तने मार्थी जे उफी ओची वेल्यू कोनी चे तो के mm बार नी चे पंतों यह आपने भूलूना जोए कि एक वजारनों ओप्षन चे Newton पर mm स्क्वेर अई खास मित्रों करवड करनांक चो Newton पर mm स्क्वेर नी तो आपने Newton पर mm स्क्वेर चे तेने आपना कण्वंड करिये Newton पर मिटर स्क्वेर तो जो ही सकाई चे फ्रेंस के साथी ओची वेल्यू आपने कया unit नी मर से तो के mm बार नी मिली बार नी वेल्यू आपने साथी ओची 10 रेस तो 2 Newton पर मिटर स्क्वेर मने चे तो जेतला आपन में तमने unit conversation किदा ए दरेक दरेक unit conversation याद राखवाना चे है 1 kgf cm2 is equal to 9.81 into 10 raise to 4 Newton per meter square 1 Newton per mm2 बराबर 10 raise to 6 Newton per meter square 1 mm of mercury it is equal to 103.42 Newton per meter square अने 1 millibar बराबर के तो 10 raise to 2 Newton per meter square तो friends आपने question आपने राखवा बन चे ए मिली बार तेमके अहीं आपने जे दरेक दरेक option चे तेमा साथी नानो unit चे मिली बार नो now next question is the compressibility of the fluid it is given as 5 into 10 raise to minus 11 meter square per Newton what is the bulk modulus in a giga pasc of fluid तो friends गणिवादी वस्तू आ question नी अंदर मां समझवानी चे साउती बिला आपने क्रिदू चे के compressibility आपने चे 5 into 10 raise to minus 1 meter square per Newton however friends एक वस्तू खास note-down करी लियों के जे compressibility चे it is equal to what it is a reciprocal of bulk modulus bulk modulus ने आपने सेमा दर्साविये चे तो के के वरें तो compressibility which is the word it is a reciprocal of bulk modulus तो तेवी जीत आपने जो bulk modulus नी व्याकिया पुछे तो it is the reciprocal of compressibility बराबर हवे friends तो के आपने फाइन करियें तो 1 upon c c नी value के लिए चे compressibility आपने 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 लिए चे 5 into 10 raise to minus 11 हवे आज equation जीतने आपने simplify करिये तो आपने final value मर से 2 into 10 raise to 10 पासकल तो के हूं 10 अबरे मल्टीबले करो तो के 20 into 10 raise to 9 पासकल था से 10 raise to 9 पासकल ले कितला लखी सके तो के 20 गीगा पासकल तो आपने आपने आंसर सेमा मांगे लो चे तो के रेसीप्रोकल बल्क मोल्यूलास बल्क मोल्यूलास एतलेस होता से तो के बल्क मोल्यूलास इस रेशोबीट्वीन मातें compressive stress to the volumetric strength तो फ्रेंस आ equation पर तमारा खास यह राखवान हो चें और जो बलक मुल्यूरस चे आइडियल फ्लूड माटें जो आइडियल फ्लूड चे तेना माटें हमेसा बलक मुल्यूरस नी value के लिए थासे तो के आइडियल फ्लूड माटें बलक मुल्यूरस नी value थासे इंफिनिटिव जस्ट बीकोज ओफ के बलक मुल्यूरस हो थासे तो के compressive stress जनरल आपने भासा मालकें तो के stress upon strength तो हमेसा जे आइडियल फ्लूड चे तेमां आपने volumetric strength जो अमरतू नदी आइडियल फ्लूड चे एक एवाब रखकानों फ्लूड चे तो के incompressible छे that's why तेने अदर मां आपने volumetric strength जो अमरतू नदे इतलाज माटे फ्रेंस यहां आपने जो strength 0 थाई जाए तो ultimately bulk modulus नी value के लिए था से तो के infinity था इसे तो आभी दरेक दरेक वस्तो फ्रेंस तमारे साथे याद राखनों प्रेतन करों चे जे आइडियल फ्लूड चे एक एवाब रखकानों चे तो के frictionless चे एपन साथे याद रखो अल्रेडी आपने डिसकस करी की चुकिया चे पर तो साथे दरेक दरेक वस्तो ने कंबाइन करिलों और याद राखनों प्रेतन करों आइडियल फ्लूड छे फ्रिक्शन लेस चे विश्को सीटी चे जीरो असे बराबर अने जे आइडियल फ्लूड छे तेनी बलक मुलेस न सेंटीमेटर, the height of capillary rise of water in a 0.2 mm of diameter tube in a centimeter will be the work तो फ्रेंस आपने सू पुछे लूचे तो के capillary rise मतने पुछे तो capillary rise मतने जे equation चे खास आपने ख़बर परीज़े जोईने केपिलरी राइस मारे इन्हों इक्वेशन था से एज इस इक्वेल टु फोर सिग्मा कोस थीटा डिवाइड बाइ रोव जी डी चे तोके डायामेटर ओफ ट्यूब चे जी डेंसीटी चे जी गेवेटेस्टनल एक्सरेशन चे सिग्मा सर्फेस टेंसन चे तो आपने जो ही सक डायामेटर ओफ ट्यूब तो आपने पूछेल उसू जे फ्रेंस तो कि अपने एक तो डायामेटर ट्यूब नी इनिप्येवें एक्सित आपने खेली नी एपाने 10 मॉइli खेलtsåे तो फ्रेंज आपने इपासे D1, H1 और D2 छे तो त्यार आपने H2 ने आपने इजीली फाइन करी सक्कियां तो आपने खबर छे केपली राइस विच इज इन्वर्स्टी प्रपोर्पोर्चनल टू डायामेटर ओफ ट्यू तो तेने आपने आरीत लखी सक्किये H1। डीवाइड भाई H2 और इन्वर्स्टी प्रपोर्पोर्पोर्चनल टो एटले के D2ू डिवाइड भाई D1। फ्रिंटस आपने fine सू करोनों चे तो के h2 ने fine करोनों चे तो के h2 ने करता बनावी opacity तो आपने final value उमर से h1 d1 divided by d2 h1 आपने आपने आप़ेला चे तो कि 3 छे हम त्रों आपने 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 आप एलाचे तिहरा diameter नी value कि लिए छे तो कि 1 छे अने d2 वेटले के diameter d2 नी value के लिए चे 0.2 हवे आ equation आपने solve करिये तो answer आपने केटलों मां से तो के 15 cm तो आओ कोई option आपने आपने आपेलो चे तो के yes option number c तो friends आज इदर आपने equation चे exam मां solve करिये सकोच हम तो आ question आपने right answer बन से c friends तो तमारे खास सिखवानों सूचे तो के capillary rise नो equation खास बुलाए नी वराम वर exam मां equation capillary rise मांदे निकड़े चे equation चे 4 sigma cos theta upon rho g d तो हमेशा जे capillary rise चे friends surface tension ना सम प्रमान मां चे जेरे diameter of tube चे तेना वियर्स प्रमान मां और density of fluid चे तेना पन वियर्स प्रमान मां चे तो आभी दरेक दरेक जे relation चे friends ये पन तमारे खास याद रखवाना चे कोई पन वसमें तमने चेंज करी ने exam मां पूछी सके चे नाउ next question is surface tension for ideal fluid is the what एकदम basic question चे friends एकजमा पूछाए लो चे के surface tension ideal fluid मांने किटली हो था से तो आइडियल फ्रूट नी पिला पन वात करी गयों चोके ideal fluid चे प्रकान नो friction less चे लगए friction हमें सा 0 हो से विसकोसिटी चे एपन 0 हो से बल्क मुल्यूलस चे तेने value infinity हो से तो आभी दरेक वस्तु खबर जासे हो आईडियल फ्रूट चे नेचर मां क्यारे एक्सिस्ट करतू दरेक दरेक फ्रूट आपना जो यह चेके वा चे तो के real fluid चे बराबर तो हमेशा दरेक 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 फ्रूट चे तरी विसकोसिटी पन हसे बल्क मुल्यूलस पन हसे अमुक फ्रिक्शन पन हसे तो ultimately आपने वात करमा में चे surface tension for ideal fluid तो surface tension चे तो के tensile forces चे जहरे surface उपर लाग सर्फेस टेंशन चे फ्रेंश न्यूटन पर मीटर मा मापुवा मावे चे एससा यूनिट न्यूटन पर मीटर रच चे फरन तो हमेशा surface tension ने विल्यू केटली हसे तो के 0 हसे जस बीकॉज फ्रिक्शन लेस चे फ्रिक्शन हसे नहीं विसकोसिटी हसे नहीं अने जै आपले बल्ग गमर रहते तेनी विल्यू इंफिनिटी होई तो एवा केस मा surface tension ने विल्यू पर केटली था से तो के 0 था से फोर सर्ड नहीं होई फ्रेंश तो आपने जे value से surface tension ने 0 मरस है तो आवे दरेक दरेक वस्त तू याद राखो लास मा एक फरीदी डिसकस करी दो के जो surface tension मा पुछे तो 2 sigma upon D था से ब्रावर अना आइडियल फ्रूट माटे हमेशा surface tension ने value 0 था से एक वस्तू मने साथ याद राखे छे के capillary rise छे friends आगर मना example मा जोई गया चे capillary rise छे आ capillary rise हमेशा कोना उपर deep end करे छे तो friends खास वस्तू द्यान मा राख जो के surface tension only हमेशा option तमने आप एला होई cohesion, aeration, surface tension के all of the above तो हमेशा olive the above मा टीक करी ना आउता नहीं, surface tension उपर only आदा राखे छे capillary rise और capillary rise छे हमेशा diameter ना व्यस्त प्रमान में होई छे, आवी दरेक वस्तू तम्हें याद राखता जाजो, क्या रेबना प्रोब्लेम दसे नहीं, तो friends आपना मात्र 10 questions चे, पर तो 10 questions चे मात्र अप घना बदा जे questions चे exam मा बुच्छा चे, ये दरेक वस्तू को वरता जासे, एटला जमाटे coach to friends के आपनी lecture series ने खास, strictly follow करो, जे पन विद्या थे में तुरो competitive exam ने तयारी करे चे, class 1 हो, class 2 के class 3, दरेक लोकों ने आपला वीडियो ने share करे तो, जेती करे ने सूद आसे friends के आ आ तरन सब्जेक ने आपने सक्सेसुली कंप्रीट करने का, हवे friends आपने तेरे वाद करी चे, fluid mechanics ना, fluid mechanics ना दरेक दरेक चेप्टर वाइस हूं तुमने MCQ करा आओ जाओ चो, चेप्टर नमबर वन अतु फ्रेंस के फ्लूड प्रोपर्टीज, fluid properties ना total आपने बे पार्ट ज सब्सक्राइब करें, तो आज नो आपने वीडियो आई होग कि तुमने पसंद आवियो होई तो वद्धू मादे लोकों सब्सक्राइब ना करी होई, तो सब्सक्राइब करी दोने साथे बेल आइकने पन प्रेस करी दो, thank you for watching this video guys, have a great day and have a nice day